इस संडे 5 अप्रैल को हम सबको मिलकर कोरोना के संकट के अंधकार को चुनौती देनी है, उसे प्रकाश की ताकत का परिचय कराना है। इस 5 अप्रैल को हमें 130 करोड़ देशवासियों की महाशक्ति का जागरण करना है। 130 करोड़ देशवासियों के महासंकल्प को नई ऊंचाइयों पर ले जाना है। 5 अप्रैल रविवार को रात 9 बजे मैं आप सबके 9 मिनट चाहता हूं। ध्यान से सुनिएगा। 5 अप्रैल को रविवार को रात 9 बजे घर की सभी लाइटें बंद करके घर के दरवाजे पर या बालकनी में खड़े रहकर 9 मिनट के लिए मोमबत्ती, दिया, टॉर्च या मोबाइल की फ्लैशलाइट जलाएं।
गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे देशवासियों, समस्त 130 करोड़ भारतवासियों से आवाहन। माननीय प्रधानमंत्री जी की अपील आप सबने सुनी होगी। नौ नौ तारीख को नौ दिए रात के नौ बजे अपनी बालकनी में प्रज्वलित करें। दिव्यता, अहंकार, आत्म साक्षात्कार, ऊर्जा पुंज, जनता जनार्दन, महाशक्ति, अंधकार पर प्रकाश, बीज। ऐसा लगा कि भगवान भोलेनाथ डायरेक्ट कैलाश पर्वत से लाइव हैं। और जैसे ही आप नौ नौ दिया अपनी बालकनी में जलाएंगे, वैसे ही वेंटिलेटर्स जो है हॉस्पिटल्स में पहुंच जाएंगे। जो लोग सड़कों पे भटक रहे हैं वो अंतर ध्यान होके अपने अपने घरों में प्रवेश कर जाएंगे। जहां जहां राशन की कमी है वहां वहां डिलीवर हो जाएगी। जिन जिन डॉक्टर्स के पास मेडिकल इक्विपमेंट्स, हैंड सैनिटाइजर्स नहीं है, जो भी हेलमेट और रेनकोट पहनकर इलाज कर रहे हैं, उन सबको बेसिक स्वास्थ्य की चीज़ें मुहैया हो जाएंगी। खैर, I really admire our prime minister so much. उनकी branding skills, management skills, sales and marketing skills का कोई जोड़ और कोई जवाब ही नहीं है। अगर वो एक इस वक्त जैसे बुक्स होती हैं ना डायरेक्ट सेलिंग से जुड़ी हुई कि 101 तरीके अमीर बनने के नुस्खे, तो अगर वो तो भाई प्राइम मिनिस्टर हैं, अगर एक बुक पेंगुइन या किसी के साथ लॉन्च कर देते कि 130 करोड़ भारतवासियों को चूना लगाने के 101 नुस्खे, तो मुझे लगती है कि बेस्ट सेलर होती, ग्लोबल हिट होती। और फिर वो तो लंदन में भी ऑर्गेनाइज कर सकते थे, भाई Mehul Choksi is there, Nirav Modi is there, Vijay Mallya is there, Prasoon Joshi उसको लॉन्च कर सकते थे।
Anyways, hello Rahul ji, a very good morning to you. विरोध का कोई प्रश्न नहीं है, जितना वे आपके प्रधानमंत्री हैं उतना मेरे भी हैं। मैं तो I really admire him so much, the way he interacts. भाई आज तीसरा संबोधन है इस लॉकडाउन के दौरान, क्या उन्होंने माइक्रो, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज के लोगों से जुड़ी कोई बात करी? क्या उन्होंने बताया कि डायरेक्ट मनी ट्रांसफर्स के through below the poverty line या जो लोग भटक रहे हैं उनके अकाउंट्स में मनी का ट्रांसफर कैसे होगा, ईएमआईज का कैसे होगा, इस लॉकडाउन के दौरान लोग कैसे सर्वाइव करेंगे? क्या उन्होंने कोई जिक्र किया? मैं अर्थव्यवस्था की बात नहीं करती, जीडीपी की बात नहीं करती, रोजगार की बात नहीं करती। ये जो ग्लोबल एक जो वैश्विक महामारी है, अगर ब्रिटेन और स्पेन और अमेरिका जैसे देशों में लोग भत्ते की मांग कर रहे हैं तो आप इसकी गंभीरता को समझते हैं? पूरी मानव जाति संकट में है, तो इसकी गंभीरता को समझिए। और स्पेन की राजकुमारी की डेथ हो गई, अगर प्रिंस चार्ल्स को हो गया है ना, अगर इंग्लैंड के प्राइम मिनिस्टर इन्फेक्टेड हैं, तो इसकी गंभीरता को समझिए। हेलो जगदीश जी। तो प्रधानमंत्री जी लघु कथाएं सुनाएं, ये श्लोक सुनाएं, भाषण दें, और उनके आवाहन पर यदि लोग, हो सकता है अभी तो लॉकडाउन के काफी समय बाकी है, पंद्रह तारीख तक वो दो बार और संबोधित करें कि भाइयों और बहनों, प्रिय देशवासियों, यद्यपि मुझे इकतीस प्रतिशत लोगों ने वोट दिया था, किंतु मैं एक सौ तीस करोड़ भारतवासियों से आह्वान करता हूं कि जनता के हितों की अपनी अपनी बालकनी में उल्टा लटक जाएं। इससे जो है रक्त का संचार प्रॉपर होगा और रुधिर जो है धमनियों और कोशिकाओं में विधिवत जाएगा। इससे आप तमाम प्रकार के संक्रमण से, तो मुमकिन है कि ढेर सारे लोग अपनी बालकनी में उल्टा लटके हुए दिखाई दें।